आपको ये भी बता दें कि अब कई तरह के सवाल जो है वो भी उठ रहे हैं, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि रविवार को nafe singh की सरेआम जो हत्या हुई उसके बाद आ, ये जो पूरा कनेक्शन है लॉरेंस बिश्नोई गैंग से जुड़ता हुआ नजर आ रहा है। और ये भी सवाल उठ रहे हैं कि क्या nafe singh की हत्या का कोई सिरा जो है वो सिद्धू मूसेवाला की मर्डर से जाकर मिलता है। असल में हरियाणा के बहादुरगढ़ में गोलियों की निशान वाली ये फॉर्च्यूनर जो है दो साल पहले उनतीस मई दो हज़ार दो को पंजाब के मानसा जिले में हुई सिद्धू मूसेवाला की हत्या की याद दिलाता है और तस्वीरें जो है वो ताजा कर देता है। तस्वीरें आप देख भी रहे हैं। उस वक्त सिद्धू मूसेवाला का मर्डर भी कुछ इसी तरीके से हुआ था। शूटरों ने उनकी थार गाड़ी पर अंधाधुंध फायरिंग की थी और उसी ताबड़तोड़ फायरिंग में सिद्धू मूसेवाला की मौत के घाट उन्हें उतारा गया था। और बाद में खुलासा हुआ था कि सिद्धू की थार पर करीब तीस गोलियां मारी गई। रविवार को शाम पांच बजे बहादुरगढ़ के बराही रेलवे स्टेशन के पास उस फॉर्च्यूनर पर भी ऐसी ही ताबड़तोड़ फायरिंग हुई थी और उस फॉर्च्यूनर गाड़ी पर दो बार के पूर्व विधायक nafe singh अपने ड्राइवर और सुरक्षा कर्मियों के साथ उस पर सवार थे, जिसके बाद उनकी मौत हो गई। इस मामले में दर्ज की गई एफ I R के मुताबिक nafe singh के ड्राइवर और उसके भांजे राकेश उर्फ संजय को ये अंदाजा हो गया था कि एक सफेद गाड़ी उनका पीछे कर रही। ड्राइवर ने तेजी से आगे गाड़ी बढ़ाई, लेकिन रेलवे फाटक बंद था, इसलिए गाड़ी रोकनी पड़ी। तब पीछे से आई एक सफेद आई टेन कार में पांच लड़के उतरे और बिल्कुल नजदीक आकर ताबड़तोड़ फायरिंग करने लगे। और इस खौफनाक वारदात के चश्मदीद और nafe singh के ड्राइवर की माने तो nafe singh सामने वाली सीट पर बैठे थे, जबकि उनके सुरक्षाकर्मी जय किशन और संजीत पीछे बैठे हुए थे। ड्राइवर के मुताबिक हमलावरों ने ताबड़तोड़ करीब पचास राउंड फायरिंग की होगी और nafe singh की हत्या को सिद्धू मूसेवाला की हत्या के पैटर्न पर इसलिए भी जोड़कर देखा जा रहा क्योंकि सारा तौर तरीका बिल्कुल सेम नजर आ रहा। हत्या के लिए शाम का वक्त चुना गया। हत्या से पहले कार का पीछा किया गया, कार पर ताबड़तोड़ फायरिंग की गई, पिन पॉइंट करके टारगेट किया गया। हत्या की जो इस वारदात में अभी तक पुलिस को कोई सुराग नहीं मिला है और ना ही किसी गैंग की तरफ से कोई जिम्मेदारी ली गई है, मगर हत्या के तरीके पूरी मॉडस ऑपरेंडी से पुलिस को अंदाजा यही लग रहा है कि यहाँ पर इस वारदात में किसी गैंग का हाथ जो है वो हो सकता है। पुलिस इस हत्याकांड के लिए सुपारी किलिंग की जो आशंका है वो भी यहाँ पर उससे इनकार नहीं कर रही है। हरियाणा के बहादुरगढ़ में कार सवार हमलावरों ने जिस तरह ताबड़तोड़ गोलियां बरसाकर पूर्व विधायक nafe singh rathi की हत्या कर दी, उससे nafe singh के घर वालों को लगता है कि ये पॉलिटिकल मर्डर है और nafe singh के साथ सियासी रंजिश रखने वाले इस वारदात को जो है अंजाम दे सकते हैं। nafe singh इनेलो के हरियाणा चीफ थे और उनकी फॉर्च्यूनर कार पर ताबड़तोड़ गोलियां जो है वो बरसाई गई। सबसे बड़ी बात ये कि कातिल और उनकी कार एक सी सी टी वी में कैद हो गई है। उसमें कार जो है साफ तौर पर नजर आ रही है और उसमें बैठे लोग भी नजर आ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है यहाँ पर ये साफ नहीं हो पा रहा क्योंकि ये कहा जा रहा है कि सूत्रों के हवाले से खबर आई कि कार पर जो नंबर था वो असल में बाइक का नंबर था और वो पूरी तरीके से फर्जी था।